अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम ZeeshanHasan है और मैं एक ACCA का लेक्चरर हूँ, ठीक है, फ्रॉम AccountanSea डॉट कॉम। एक सवाल जो कि अक्सर बच्चे स्टूडेंट्स पूछते हैं कि जी हम कितने घंटे पढ़ाई करें, आ, कितने घंटे पढ़ लेंगे तो हमारा पेपर पास हो सकता है, क्या-क्या हमें करना चाहिए। तो देखो, इसका कोई स्पेसिफिक आंसर नहीं है। क्यों? क्योंकि हर किसी की नेचर अलग है, हर सोच की चाबी अलग है, हर दिल का ताला अलग है, ठीक है। तो इसी तरह हर किसी की लर्निंग हैबिट और लर्निंग कैपेसिटी अलग-अलग होती है। तो इसके लिए करना क्या भाई, पहले तो ऑब्वियसली मेरे से ज़्यादा या किसी से भी ज़्यादा आपको आप खुद समझते हो। तो आपने सबसे पहले ये समझना है कि आप किस तरह के लर्नर हो, ठीक है, कि आप कोई एक लर्नर हो या आपको थोड़ा टाइम लगता है चीज़ों को एब्जॉर्ब करने में एंड ऑल that, ये पहले आप समझ लो, ठीक है। क्योंकि कोई होता है जिसको एक चीज़ समझने में जी वो पढ़ता है उसको समझ में आ जाती है, उसके ब्रेन में भी वो एब्जॉर्ब जल्दी कर लेता है। किसी को टाइम लगता है, रिपीटेटिव उसको दोहराना पड़ता है और उसके बाद जाके वो जो है उसको बात जो है वो बैठती है दिमाग में। तो हमने ये अंडरस्टैंड करना। उसके बाद आपने गोल्स बनाने, ठीक है। गोल्स किस तरह बनाने कि जी आपने लेट से एक आपका पेपर है, लेट से एस बी आर का पेपर है या एस बी एल का पेपर है या एडवांस ऑडिट एश्योरेंस का पेपर है, परफॉर्मेंस मैनेजमेंट का, फाइनेंशियल मैनेजमेंट का है, एफ वन का है, एफ टू थ्री what ever कोई भी पेपर है, आपने उसको देखना है, कोर्स आउटलाइन आपने उसको देखनी है और आपने ये डिसाइड करना है कि आपने ये पेपर, ये एग्ज़ाम देना कब है। लेट से आपने सितंबर 2022 में एग्ज़ाम देना है किसका, स्ट्रेटेजिक बिजनेस लीडर का, एस बी एल का, एडवांस ऑडिट एश्योरेंस का। अच्छा जी, आपने ये देख लिया, आपने उसकी कोर्स आउटलाइन देख ली, ठीक है। अब आपके सामने एक गोल आ गया कि मैंने सितंबर में इस पेपर में अपेयर होना है। उसके बाद आपने असेस करनी है, कर, दे, करनी है कि आइडेंटिफाई करनी है कि आपकी डेली रूटीन क्या है। डेली रूटीन भाई, सुबह आप उठते हो, लेट से सुबह आठ बजे उठते हो, अच्छा जी नौ, नौ बजे आप अपना कोई लेक्चर वगैरह अटेंड करने जाते हो या आप ऑनलाइन पढ़ते हो, ऑनलाइन लेक्चर्स आप देखते हो और <clears throat> लेक्चर्स देखोगे, अपने नोट्स वगैरह बनाओगे। अच्छा जी, फिर जनाब लंच कब करना है? अच्छा जी, फिर अगर लंच कब करना है, उसके बाद फिर आपने जो है पढ़ने बैठ जाना है, फिर आपने थोड़ी चहलकदमी करनी है या खेलना वेलना है, कोई स्पोर्ट्स वगैरह करनी है, एक्सरसाइज करनी है, फिर आपने फैमिली को भी टाइम देना है। तो बहुत सारी रूटीन होती है। तो आप अपनी रूटीन एक देख लो कि भाई कौन से टाइम है जिसमें आप ने जो है वो फैमिली के साथ कमिटेड हो या दूसरी चीज़ों में आप कमिटेड हो, वो देख लिया। उसके बाद आपने वो स्लॉट्स उसमें से निकालने हैं कि किस किस टाइम पे आपने जो है वो पढ़ाई को देना है। अब उसमें से आप ये आपने रूटीन आइडेंटिफाई कर ली। अब आपने टोटल लेट से आपने आपने फिर उसमें से करना है कि यार अपने आप को मैंने टाइम देना ही देना है पढ़ाई के लिए। वो स्लॉट्स आप निकाल लो कि यार छः घंटे, तो अब उन उस रूटीन में से वो छः घंटे आठ घंटे आपने निकालने हैं और इस तरह निकालने हैं कि ये नहीं है कि भाई छः आठ घंटे आपने रेगुलर पढ़ा, नहीं, आपने फोर्टी फाइव मिनट्स पढ़ा, फिफ्टी मिनट्स पढ़ा, टेन मिनट्स का ब्रेक लिया, फिर आप वापस आ गए, फिर आपने पढ़ा, फिर टेन फिफ्टीन मिनट्स का ब्रेक लिया और फिर इस तरह आपने छः सात घंटे निकालने हैं डेली बेसिस के। इसको डेली की एक रूटीन बनानी है, अपनी रूटीन में इस चीज़ को एम्बेड करना है, एब्जॉर्ब करना है। और ऐसा नहीं है कि जी एक डेढ़ एक महीना पढ़ लूँगा, डेढ़ महीना पढ़ लूँगा बस काफ़ी है, नहीं भाई, ऐसा सीन नहीं होता। डेली की आप एक रूटीन बनाएंगे शुरू से लेके एंड तक, तब इसकी एक आपकी पॉसिबिलिटी बनेगी कि आप एग्ज़ाम वगैरह जो है वो पास करोगे। और रेगुलर बेसिस पे आपने जो है अपने आप इसको लेके चलना है, तो बहुत हाई चांसेस होंगे कि आप पेपर अपनी पर्टिकुलर अटेम्प्ट में जिसमें भी दे रहे हो फर्स्ट टाइम में निकालोगे। ठीक है, अब नेक्स्ट वीलॉग में जो है वो मज़ीद बात करेंगे पढ़ाई को लेते हुए कि भाई किस तरह मैनेज करना है, स्पेशली उनके लिए वो वीडियो होगी कि जी आप अगर जॉब भी करते हैं तो जॉब वालों को काफ़ी मुश्किल होता है आ, किस तरह मैनेज करना है। वो नेक्स्ट वीलॉग में फिर मुलाकात करेंगे। आ, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।